है गाइस वर्कम बैक तो और ऑफिशल चैनल न्यूस वालिटिक्स एंड टेक और मैं हूँ अच्छ आज मैं अपनी इस नहीं टेकी वीडियो में लेका रहा है आपके पास रिनौल्ड कुट क्लाइमबर 1.0 सबस्क्राइब मोटाइमनट प्रओं टेट तो चलिये दौसर डिसकैंज लिए सबसुत करते बरिचोंगिशन है जाव सब लो大概 अच्छी का डिया कमी एक स्थे फिले की फ्लैंबर की सो यह के लिए वह company ने रेनॉल्ड कुट में इस साल के नए 2017 Expo में नया launch किया था यह market में आच चुका है और यह काफी trending इस समय चल ला है इसके specifications है इसका displacement CC यह जाता है इसको इसका CC है 1000 CC और यह आपको mileage देता है 24.4 km पर लिटर का यह 25 km पर लिटर का average देता है जिसमें आपको driver terrain मिलता है front wheel drive और इसका fuel type रहता है petrol because हम petrol variant के बात करने और इसमें max power रहता है 67 bhp इसका max stock रहता है 91 Nm और इसमें transmission type है automatic क्योंकि हम automatic transmission के variant की बात करने तो इसमें automatic है और number of gauge इसमें 5 दिये गए है so अगर आम tires की बात करने तो इसमें wheels इसमें steel के दिये गए है चाहे आप महंगा model करे दे चाहे सस्ता model करे दे और इसमें spare wheel भी steel का दिया गया है features की बात करने तो features में गाड़ी सिर्फ गाड़ी थोड़े minus point पे है क्योंकि ससी है इसके लिए less points इसको मिलते है जैसे की safety में airbags में इसमें सिफ एक दिया गया है airbag वो भी सिफ driver के लिए और इसमें seatbelt warning इसमें दी गई है उसके लाव इसमें कुछ नहीं डाला गया है breaking interaction के मामले में भी गाड़ी काफी low है और locks and security में तो सबकी तरह normal है यानि की engine immobilizer, center locking, speed sense, speed sensing door lock, child safety lock यह सब तैप की features इसमें दिया गया है comfort and convenience की बात करने तो इसमें air conditioner जो है वो manually operate करना होता है और इसमें 12V power outlet जो है वो एक ही दिया गया है यानि की front row में और इसमें headlight off और ignition key of reminder भी इसमें दिया गया है anti-layer mirror जो है वो manually operate होते है और वो भी internally से और इसमें heater भी दिया गया है साथ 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 समें seats और अपोस्टी के अब बात करने तो इसकी seat का material लिया गया है वो fabric है और इसमें जो steering wheel है और gear knob है उसमें leather wrap नहीं किया गया है जिसे की गाड़ी उतनी अंदर से सुंदर नहीं दिखती और इसका driver seat adjustment है यानि की driver जो चलाते है उनके लिए seat adjustment है वो है manual पर इसमें height adjustment का option नहीं दिया गया है साथ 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 इसमें front passenger seat जो है वो भी manually adjust करनी पड़ती है और rear passenger seat जो है वो bench type है सो इसमें interior जो है वो dual tone दिये गया है यानि की ये full black रहते है और इसमें base brown color भी रहता है सो इसमें folding rear seat जो है वो full हो जाती है और rear seat जो हो 60-40 split हो जाती है सो इसमें storage ची बात करने तो इसमें cup holders सिफ front के लिए रहते हैं और इसमें entertainment की और जिसमें आपको USB Compatibility, Aux Compatibility, Phone & Audio Streaming with Bluetooth Compatibility, MP3 Playback, CD Player, DVD Player, FM AM Radio और यह सब टाइब की फीचर्स आपको दिये गए हैं पर इसका माइनस पॉइंट यह है कि इसमें स्पीकर्स दो दिये गए हैं अगर आप अपने हिसाब से गाड़ी को कस्टुमाइज कराते हैं खरीदने के बाद तो आप इसमें दो की जगा चार स्पीकर्स डलवा सकते हैं मैंनस वरएंटररी लेनॉल्ट जेता है निख्यास साल की वरएंटरी माइन को ता और रेनॉल्ट म्हां इसमें कितनी वर्एंटरी लेता है ।। ब्US प्सक्राश करते कि इसमें व्रिएंट्स इसमें तरह से रहते हैं ।। 117- वो इसके पैट्रोल ही रहता है यानी कि मीडियम उफ पैट्रोल ना भी सवाममडिघ यान ही अंगर आप Inner anders लेखे migrate साते साथ माम्मेडल ए somewhere इसमें MANUAL और आंटमेडिक वेरियंट वेरिट्स दिये गए हैं, इसमें Armor 2.8 L rust अए, 4.41 L rust तिक जाते हैं जिसमें कि आपको अगर क्लाइमबर वर्जन लेना है तो आपको उसके लिए 4.41 लाक्स आपको एक्सपेंड करने पड़ते हैं अगर आपको नीचे के अप्सेंस में जाते है तो आपको नॉर्मल वाली कोईट मिलती है जिसकी आपको प्राइस प्राइस बड़ता है इसमें 2.8 लाक्स देके 4.19 लाक्स अगर आप अपना बज़ट भढ़ते हैं और आप सोसने कि आपको खरीदेंगे तो आपको उसके वे बात करें कि कि अपको इसके अपको क्लाइमबर ही सबसे टॉप मॉडल है So it's 4.71 लागस और इन बॉडल की शुरुबध होती है 4.71 लागस तरेके 4.71 लागस सबसे में So, इसमें आपको CC उतना ही मिलता है और मैलेज भी इतना ही मिलता है क्या रहता है तो नेक्स वाइयर्स तक के लिए एस्टिमेंटेट जिसका कॉस्ट दिया गया है वह 17,660 मैंनल टांजमिशन के लिए दिया गया है अगर आम बात करने की क्लाइमबर का और या फिर आटमाटिक वेरियंट की बात करें तो वह दिया गया है यहां पे बीस अजार यानि कि आपको नेक्स शीर्स तक के लिए इसमें सिर्फ 20,000 का खर्चा आएगा और अगर आप थोड़ So thanks for watching my video guys stay amazed and stay tuned for my like for my next video and see you later